जय हिंद दोस्तों, आपका स्वागत है हमारे YouTube channel Apex Study Hub में। तो जैसा कि आप सब जानते हैं, एनडीए के एग्जाम को बहुत ही कम दिन, लगभग 15 से 16 दिन रह गए हैं। तो इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा कि आपके जो लास्ट 15 दिनों का टाइम टेबल क्या होना चाहिए। मैं बताने वाला कौन होता हूं, क्योंकि मैं खुद दो बार एनडीए क्वालिफाई कर चुका हूं और ये जो टाइम टेबल है मैंने खुद पर भी 15 दिनों के लिए लास्ट में अप्लाई किया था। हालांकि 15-20 दिन जो आपके रह जाते हैं बहुत ही क्रूशियल टाइम होता है, बहुत ज़्यादा आपको पढ़ना पड़ता है इस टाइम पर। तो क्या-क्या होना चाहिए आपका टाइम टेबल, तो चलिए इसके बारे में बात करते हैं। तो आपको अपने दिन के 12 घंटे कम से कम निकालने होंगे, क्योंकि 15 दिन बचे हैं और तैयारी बहुत ज़्यादा करनी होगी, बिल्कुल रिवीजन वगैरह सब लाना है, इसमें मॉक भी आपको करने हैं। तो अब बात करते हैं कि इस 12 घंटे का मैनेजमेंट आप कैसे करेंगे। ये मैं मिनिमम 12 घंटे लेकर चल रहा हूँ क्योंकि इतना आपको करना पड़ेगा। ये मैंने भी किया था, मैंने हालांकि 12 से कभी-कभी 1-2 घंटे ज़्यादा भी लिए थे। लेकिन यहाँ पर हमें एक प्रॉब्लम ये भी आती है कि बीच में त्यौहार यानी दिवाली भी है, तो दिवाली के जश्न में ज़्यादा ना जाएँ, थोड़ा सा उसके लिए टाइम बचा लें या 1-2 दिन सेलिब्रेट करें, ज़्यादा टाइम उसको भी ना दें, उस दिन भी पढ़ाई का इंतजाम करके रखें अपना। चलिए 12 घंटे की बात करते हैं। तो आपको सबसे ज़्यादा टाइम देना पड़ेगा मैथ के लिए, क्योंकि मैथ इसमें एक अलग पेपर होता है और 300 नंबर का ये पेपर होता है, तो इसको ज़्यादा टाइम देना पड़ेगा। तो आप इसके लिए मेरे हिसाब से 4 घंटे निकाल के रखें मैथ के लिए। तो जिसमें आपको 4 घंटे में करना ये होगा कि कुछ जो आपके टॉपिक आप पढ़ चुके हैं, जो आपके क्लियर हो चुके हैं, उनके रिवीजन के लिए टाइम सेपरेट अलग करना पड़ेगा, जो लगभग 1 घंटे या 1.5 घंटे आप ले सकते हैं। उन 4 घंटों की बात कर रहा हूँ। और उसके अंदर बचे हुए जो आप अभी नए टॉपिक अगर शायद आपके कुछ रह गए हैं तो उसको करने के लिए भी एक तीन घंटे तीन घंटे या 2.5 घंटे का टाइम लेकर चलें। तो 1.5 घंटा रिवीजन का ले सकते हैं या 2.5 घंटा आप जो नया टॉपिक आप कर रहे हैं उसके लिए भी ले सकते हैं, क्योंकि रिवीजन बहुत ही ज़रूरी है। आपने अभी तक जो पीछे पढ़ के आए हैं तो आप समझ रहे हैं कि हाँ भाई मैंने एक बार पढ़ लिया, एक बार पढ़ने से काम नहीं होगा, क्योंकि देखिए क्वेश्चन वो ज़्यादा करता है, वो ज़्यादा अच्छे से करके आता है जिसने पूरा कोर्स करा है, वो नहीं जिसने रिवीजन बहुत अच्छा करा है। अगर उसने मान लो 70% ही कोर्स करा है, लेकिन 70% का उसका रिवीजन 2 से 3 बार है, तो वो सारे क्वेश्चन या उसमें से जो आएगा क्वेश्चन उस टॉपिक में से वो बड़ी आसानी से अटेंड कर लेगा। अब बात करते हैं इंग्लिश की। तो इंग्लिश के लिए आपको 1 घंटा दे दे दीजिए, 1 घंटे उसके लिए इनफ है, क्योंकि आप 1 घंटे में अपने सिनोनिम्स, एंटोनिम्स, ईडियम फ्रेज इसको क्लियर कर सकते हैं। इसके साथ ही आप इसके लिए अलग कर सकते हैं। इसके साथ ही आप स्पॉटिंग एरर्स और जम्बल्ड सेंटेंस के लिए भी उसमें टाइम ले सकते हैं, यानी टोटल 1 से सवा घंटा आप चाहें तो इंग्लिश के लिए अलग दे सकते हैं। अब बात करते हैं जीएटी की। जीएटी में हमारे दो चीज़ें होती हैं, एक साइंस होता है और दूसरा पोर्शन होता है हमारा सोशल स्टडी का। तो देखिए साइंस की बात करते हैं तो हमारा बचता कितना टाइम है उसकी बात करें तो हमने 12 घंटे लेकर चले थे, हमारे 4 घंटे मैथ के और लगभग 1 से 1.5 घंटा हमारा इंग्लिश का जा चुका है। तो बचे हुए घंटों की बात करते हैं तो आपको जीएस यानी हमारे पहले हम साइंस की बात करेंगे तो उसके लिए आपको 2 घंटे का टाइम निकालना होगा। अब इस 2 घंटे के टाइम में आपको अपने फिजिक्स, केमिस्ट्री और बायोलॉजी को मैनेज करना होगा। वो डिपेंड करता है कि आप में किस तरह से आपकी किस सब्जेक्ट में तैयारी है। जैसा कि फिजिक्स में ज़्यादा क्वेश्चन पूछे जाते हैं तो ऑब्वियसली आपको उसको ज़्यादा टाइम देना पड़ेगा। फिजिक्स में जो क्वेश्चन आते हैं उन 50 मैथ के क्वेश्चन में से करीब 25 क्वेश्चन फिजिक्स में से ही पूछे जाते हैं, तो लगभग आधा टाइम आप फिजिक्स को देकर रखें, यानी आप 2 घंटे दे रहे हैं तो 1 घंटा फिजिक्स को देना होगा।
इसके बाद बात करें बायोलॉजी की और केमिस्ट्री की, तो बायोलॉजी और केमिस्ट्री को आप आधा आधा घंटा दे सकते हैं। अगर आप चाहें तो आप इसमें कुछ टाइम और ऐड कर सकते हैं, लेकिन आपको किसी और में से कम करना पड़ेगा जिसकी आपको तैयारी अच्छी हो चुकी है। अब बात करते हैं सोशल स्टडी की, तो हमारे वहाँ पे पोर्शन है हिस्ट्री का, जियोग्राफी का, इकोनॉमिक्स का और हमारा सिविक्स का। तो इसमें देखिए जो हमारी हिस्ट्री होती है उसमें मॉडर्न हिस्ट्री सबसे ज़्यादा पूछी जाती है, तो हम उस पर फोकस करना है। और दूसरा हमारा ज्योग्राफी है तो इंडियन ज्योग्राफी पर फोकस करना है। इकोनॉमिक्स इंडियन आती है और सिविक्स तो आप जानते ही वो भी इंडियन ही रहेगी। तो इसके लिए आपको दो घंटे का टाइम लेकर चलना है। तो हमारी ये सब हो गई टाइम की बात, लेकिन अभी हम देखें तो बारह घंटे तो हमारे पूरे हुए ही नहीं। तो ये टाइम हमारा था चार घंटा मैथ का, एक घंटा इंग्लिश का, दो घंटा साइंस का और दो घंटा हमारा था हम जीएस का यानी सोशल स्टडी का। तो टोटल हमारा होता है नौ घंटे, बचे रह गए हमारे तीन घंटे। अब इन तीन घंटे में आपको करनी है मॉक। अब देखिए पंद्रह या सोलह दिन जब बचे हैं आपके, तो आप कोशिश करें कि आप हर दिन एक मॉक करें। अब इस मॉक को करने का क्रम आपका होना चाहिए अल्टरनेट, यानी एक दिन हम करेंगे जीएटी का मॉक और दूसरे दिन करेंगे मैथ का मॉक, क्योंकि ये हमारे लिए सबसे ज़्यादा हेल्पफुल होने वाला है, क्योंकि अगले आने वाले पंद्रह से सोलह दिनों के अंदर हमें उस पेपर की प्रैक्टिस हो जानी चाहिए, कैसे अटेम्प्ट करना है, कितना टाइम किस पोर्शन में देना है, किस तरह से क्वेश्चन को डील करना है। ज़्यादा टाइम तक एक क्वेश्चन में हमें अटकना नहीं है कि हम टाइम बर्बाद करने में चले जाएँ। तो ये हमारे लिए एक मॉक करना होगा। एक दिन साइंस का करेंगे, यानी एक दिन जीएस का करेंगे और एक दिन करना होगा आपको मैथ का। और इसके लिए आपको अपना एनालिसिस भी करना होगा कि मैंने कितना अच्छा करा, कहाँ गलतियाँ करी और कहाँ मैं बेहतर कर रहा हूँ, कहाँ मैं टाइम में अटक रहा हूँ। तो इस सबको मैनेज करके चलेंगे तो जिस दिन आप पेपर में बैठे होंगे चौदह नवंबर को, तो आप कॉन्फिडेंट होंगे, आपको पता होगा किस तरह से पेपर को सॉल्व करना है। तो ये आपको हो गया आपके बारह घंटों का टाइम मैनेजमेंट। लेकिन इसमें ध्यान देने वाली बात यह है कि आपको इन बारह घंटों का यूज़ लगातार नहीं करना है, एक के बाद एक, दो, तीन, चार, बारह घंटे चले गए तो आप अगले दो घंटे में ही पक जाएंगे, दो से तीन घंटे में जब आप पढ़ना शुरू करेंगे। तो इसको मैनेजमेंट आपको ऐसे भी करना है कि आपको बीच बीच में टाइम स्लॉट को गैप भी देना पड़ेगा। जैसे आप अगर सुबह उठते हैं तो सुबह आपको जल्दी उठना पड़ेगा, पाँच या चार बजे, चार बजे या पाँच बजे आप उठ सकते हैं। उसके बाद कुछ टाइम पढ़े, फिर गैप लेंगे, उसके बाद थोड़ी देर पढ़ेंगे, फिर से हम दोपहर में कुछ गैप लेंगे, या आप हो सकता है कि थोड़ी बहुत नींद भी ले सकते हैं या दूसरा कोई एंटरटेनमेंट का साधन ले सकते हैं जिससे आप रिफ्रेश हो जाएं। उसके बाद हम फिर पढ़ना शुरू करेंगे और इस तरीके से अपने बारह घंटे करेंगे। तो हो सके बारह घंटे निकाल लें, अगर थोड़ा बहुत कम या ऊपर नीचे हो जाता है तो इतना कोई घबराने वाली ज़रूरत नहीं है, लेकिन हाँ जितने भी टाइम स्टडी करेंगे वो फोकस्ड होनी चाहिए। इसके अलावा हमारे चैनल पर आपको जिस दिन पेपर होगा चौदह नवंबर, उस दिन शाम को हमारे चैनल पर आपको मैथ की आंसर की मिल जाएगी। सबसे पहले हमारे चैनल पर आपको आंसर की मिलेगी और पूरी आंसर की हम यहाँ पर लाइव सेशन में देंगे आपको। और साथ ही आपको ये भी बताएंगे पाँच दिन पहले कि किस तरह से आपको पेपर को सॉल्व करना है और कैसे होनी चाहिए एक बेस्ट स्ट्रेटेजी कि हम आप पेपर को सॉल्व करने जा रहे हैं तो किस तरीके से एक टाइम मैनेजमेंट करके उस पेपर को सॉल्व करने पर हम ध्यान दें, चाहे वो मैथ का हो या जीएटी का। तब तक के लिए अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी हो तो हमारे चैनल को करें सब्सक्राइब और वीडियो को करें लाइक और शेयर करें अपने दोस्तों के साथ जो देने जा रहे हैं एनडीए का एग्जाम। और पंद्रह दिनों में अगर वो भी अभी टेंस्ड है कि कैसे हम टाइम मैनेजमेंट करें तो उनके लिए ये वीडियो होने वाली है हेल्पफुल।